हेलो फ्रेंड्स और वेल्कम टू मैं चैनल MF Tunes आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि मैं अपनी एप के अंदर एक प्रोग्रस डायलोग कैसे एड कर सकते हैं जैसे कि अगर आपने किसी एप को ओपन किया होगा जो कि इंटरनेट पर चलती होगे तो सबसे पहले वो ओपन होने पे कुछ वेटिंग टायम शो करती है तो वो हमारा प्रोग्रस डायलोग होता है आईए मैं आपको दिखाता हूँ जैसे अगर मैं अपनी एप को इंस्टाल करूँ आ तो वो प्रोग्रस डायलोग शो करेगा जो कि 5 सेकंड है और 5 सेकंड होने के बाद हमारी एप रन करेगे यह देखिए आप देख सकते हैं आप इसने प्रोग्रस डायलोग को शो किया है तो हमारी आप जो एप है वो उसमें अंदर एंटर हो चुका है तो आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताके आएंदा मैं जब भी कोई वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन बहासानी मिल सके तो आईए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं आप देख सकते हैं मैं अभी अपनी main activity.kt के अंदर हूँ मैं आपको अपनी XML भी दिखा जाता हूँ यहां पे कुछ भी एंटर नहीं है ठीक है तो हमने सिरु main activity के अंदर थोड़ा सा code यहां पे एंटर करना है तो हम सबसे पहले यहां पे एक variable create करते हैं जैसे कि हमने alert dialogue के अंदर create किया था while prg is equal to capital P से progress dialogue यह देखें यहां पर show हो जाएगा यह progress dialogue आपने करना है और यहां पर आपने this यहां पर लिख देना है as a parameter उसके बाद गया आपने simple क्या करना है यहां पर prg.set यहां पर इसका message दे देना है कि आप आपने इसका message का set करना है जब यह run करें तो मैं यहां पर लिख देता हूँ please wait ठीक है तो गई उसके पदम यहां पर set करेंगे यह कि हमारा user इसको cancel कर सकेगा यह नहीं कर सकेगा तो मैं यहां पर cancelable अगर मैं यहां पर true कर दूँँगा तो हमारे progress dialogue को cancel कर सकेगा लेकिन अग यहां पर dot post delayed और यहां पर curly braces और यहां पर मैं क्या लिखोंगा simple prg.dismiss इसका function call करूँगा और उसके बाद braces से बाइट जाके मैं क्या करूँगा यहां पर simple अपना जो time add मैं यहां पर 5 seconds दूँगा तो मैं यहां पर 5 थाग और यहां पर millisecond में time हम यहां पर set कर देंगे ठी तो show हो जाएगा ठीके guys तो आप देख सकते हैं यहां पर सिर्फ मैंने यहां पर progress dialogue का एक variable क्रेट किया है और यहां पर set message किया और cancelable किया है और यहां पर मैंने handler के जरीए dot post delayed के जरीए मैंने यहां पर time set कर दिया तो आईए अब हम देखते हैं क्या यह सही working कर रही है यह न देख सकते हैं यहां पर जो हमने progress bar create किया था dialogue create के तब उसने show किया और वो हमारी app के अंदर move कर गया है तो guys आज की वीडियो में बस इतना ही बाकि इंशाला next वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलें